खबर इंदोर से है जहां भारती टीम के तेज गेनवाज आवेश खान को वाइरल फीवर हो गया है इसके चलते उनके रविवार को पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले मुकाबले की प्लेइंग 11 में सामिल किये जाने पर संदे है वाइरल फीवर के कारण वे दो दिन से होटल के कमरे से बाहर भी नहीं आए हैं बताया जा रहा है कि वे मैच खेलने की स्थिती में नजन नहीं आ रहे हैं मेडिकल टीम उनके स्वस्त का लगातार ध्यान रख रही है आवेश खान भले ही गुरूप मैच के दोनों मुकाबले में महेंगे साबित हुए हो लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के खिलाब फखर जमा का एहम विकेट लिया था फखर भारत के खिलाब जब जब खेलते हैं उनका बल्ला जम कर बोलता है ऐसे में आवेश ने टीम इंडिया को बड़ी सफलता दिलाई थी वे ज़्यादा तर एहम मौकों पर टीम को ब्रेक्थू दिलाते हैं इ मगर अब उनके बीमार होने से रवी वार को होने वाले मैच में उनके खेलने पर संसे बन गया है जस्परीद बुमराह और हर्शल पटेल के चोटिल होने के बाद अर्श दीप सिंग और आवेश खान को बुनवेश्वर कुमार के जोडीदार के रूप में भारती टीम में चुना गया था वाइरल फीवर के चलते आवेस्ट अगर टीम से बाहर होते हैं तो दीपक शाहर प्लेइंग 11 का हिस्सा हो सकता है अगर दीपक टीम का हिस्सा होते हैं तो भारत की बल्ले बाजी भी मजबूत होगी सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ हैं हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहत सभी प्रकार के मेडी क्ल सको के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नेशनल होस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उपलब्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाय आयश्मान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के ल या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नेशनल होस्पिटल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 860028859900 पर